Welcome to step by step learning. आज हम चैप्टर नंबर वन के Working with language में जो पोर्शन नंबर बी है इसे हम सॉल्व करेंगे। Use the clues given below to complete this crossword puzzle. के हमें कुछ क्लूज दिए गए हैं नीचे, देखिए ये सब हमें क्लूज दिए गए हैं अक्रॉस में एंड डाउन में, ये सब हमें क्लूज दिए गए हैं, तो हमें इनका यूज़ करके हमें अपने PUZZLE को फिल करना है। अक्रॉस, यहाँ पे एक वर्ड है अक्रॉस। अक्रॉस का मीनिंग है कि आपने देखा होगा कि PUZZLE हमें इस टाइप से दिया गया है, जैसे ये है यहाँ पे W dash E A R Y, it means के इस साइड से ऐसे जाके हमें यहाँ तक जो वर्ड्स को हमें फिल करना है वो है अक्रॉस, एक साइड से दूसरी साइड जाके, तो उसे हम कहेंगे अक्रॉस। एंड डाउन का मीनिंग है, यहाँ पे आप देख रहे हैं एक वर्ड आया है ये डाउन, इसका, इसका मीनिंग है ऊपर से नीचे की तरफ हमें आना है। जैसे PUZZLE में देखिए यहाँ से इस टाइप से ऐसे यहाँ पे हमें आना है, ऊपर से नीचे की तरफ जो हमें क्लोज दिए गए हैं, अ, PUZZLE के अंदर, उसे हमें फिल करना है। यहाँ पे देखिए डाउन में जैसे सेवन्थ नंबर में देखिए एच, फिर उसके बाद है ई, फिर ये डैश है, फिर ये भी डैश है, फिर यहाँ पे भी एक डैश है, ये यहाँ पे, फिर आर। तो ऊपर से नीचे की तरफ जो वर्ड में हम आ रहे हैं यहाँ पे, तो इसे हम क्या कहेंगे, डाउन। स्टार्ट करते हैं, पहले अक्रॉस का देखते हैं क्या सेंटेंस है हमारा फर्स्ट नंबर पे। वेरी टायर्ड, वेरी टायर्ड का मीनिंग होता है बहुत ज़्यादा थका हुआ। ये वर्ड, ये जो हमें सेंटेंस दिया गया है ये चैप्टर में किस वर्ड के साथ रिलेट करता है कि इसका भी मीनिंग वही है और जो चैप्टर में हमें कोई वर्ड आया होगा उसका भी मीनिंग वेरी टायर्ड ही था, बहुत थका हुआ था। क्या वर्ड था वो? वियरी। क्या वर्ड था? वियरी। हमने देखा था ना एक वर्ड आया था W E A R Y, weary का मीनिंग क्या होता है? बहुत थका हुआ। तो वेरी टायर्ड भी थका हुआ, वियरी भी। तो PUZZLE में क्या फिल होगा? वियरी। PUZZLE में आपको कुछ अल्फ़ाबेट्स दिए भी गए हैं और कुछ ब्लैंक है, तो वहाँ पे हमें ये फिल करना है। जैसे यहाँ पे नंबर वन में देखिए डब्ल्यू दिया है, तो यहाँ पे क्या आएगा? ई, ए दिया हुआ है, आर वाई, W E A R Y W E A R Y weary means होता है बहुत थका हुआ। नेक्स्ट है नंबर टू पे had an angry look on the face. Face पे एक गुस्से वाली लुक देना, कि गुस्से में अपना मुंह बना लेना। तो किसके फेस पे थी ये गुस्से वाली लुक, किसके फेस पे थी? एल्फ के फेस पे। जब उसने गुस्से में अपना मुंह बना लिया था एल्फ ने, तो उसके फेस पे सलवटें आ गई थी। उसने उसके फेस पे सलवटें आ गई थी और वो गुस्से में बहुत ज़्यादा चिल्ला रहा था। किसके ऊपर चिल्ला रहा था? पैट्रिक के ऊपर। जब उसने उससे कहा था ना कि तुम मेरा होमवर्क कर देना उस टाइम पे, तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में देखता है पैट्रिक को। Had an angry look on the on the face, कि चेहरे पर एक गुस्से वाली लुक देना, एक गुस्से वाले लुक में देखना। तो एक वर्ड आया था चैप्टर में, आपने देखा होगा क्या वर्ड आया था जो इससे रिलेटेड है हमारा। जब वो गुस्से में देखता है उसे, तो किससे रिलेटेड है वो word? Had an angry look on the face, चेहरे पर एक गुस्से वाली यानी कि इमेज बनाना, गुस्से वाला फेस बनाना। तो एक वर्ड आया था और वर्ड मीनिंग में भी वो वर्ड आया था। तो क्या वर्ड था वो? स्कॉल्ड। क्या वर्ड था? स्कॉल्ड। स्कॉल्ड का मीनिंग क्या था उसमें चैप्टर में? भौहें चढ़ाना। कि उसने गुस्से में क्या किया था? अपने पहले तो फेस पे सलवटें पड़ा ली थी उसने और गुस्से में अपनी आईब्रोज चढ़ा ली थी, भौहें चढ़ाना। तो क्या यूज होगा यहाँ पे had an angry look on the face के लिए? Scold. S C O W L E D, scold. तो ये PUZZLE में फिल करेंगे। नंबर टू में देखिए एस सी, यहाँ पे ये देखिए ये दिखा हुआ S C O W L E D, scold, गुस्से में भौहें चढ़ाना, आईब्रोज चढ़ा लेना। स्कॉल्ड का मीनिंग भी यही होता है। तो थर्ड नंबर पे है शॉर्ट ट्राउजर्स, शॉर्ट ट्राउजर्स क्या होता है? छोटे पाजामा या फिर छोटा पायजामा, या फिर एक वर्ड यूज हुआ था शॉर्ट ट्राउजर्स के लिए, क्या था? Breeches, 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 B R double E C H E S, breeches का मीनिंग क्या था? छोटी पतलून या छोटा पजामा। शॉर्ट ट्राउजर भी यही होता है और ब्रीचेस का मीनिंग भी यही होता है। तो इसे फिल करते हैं। नंबर थर्ड में ये रहा यहाँ पे number third, B R double E C H E S, breeches. Breeches का मीनिंग क्या होता है? छोटी पतलून या छोटा पायजामा। नंबर फोर्थ है a fault in a machine that prevents it from working properly. A fault, एक कोई कमी या गड़बड़ी, इन अ मशीन, एक मशीन में, that prevents it from working properly, जो कि इसे अच्छे ढंग से काम नहीं करने देती है। अगर मशीन में कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो क्या होता है, वो अपना काम ठीक से नहीं कर पाते, तो इसको क्या बोलते हैं? गड़बड़ी या फिर उसमें कोई दोष आ जाना। कि जब कोई काम ठीक से नहीं होता तो it means क्या है कि इसमें पता नहीं क्या गड़बड़ी हो गई, इसमें क्या दोष आ गया जो ये अपना काम ठीक से नहीं कर पा रही है मशीन। एक इसी तरह से एक वर्ड यूज हुआ था चैप्टर में, जिसका, जिसको यूज किया गया था as a word glitch. Glitch का मीनिंग भी दोष या गड़बड़ी होता है ना, तो यहाँ पे क्या आएगा? ग्लिच। यहाँ पे लिखते हैं G L I T C H, G L I T C H, glitch. Glitch means क्या होता है? दोष या गड़बड़ी। फिल करते हैं इसको हम PUZZLE में। नंबर फोर्थ में जी एल, ये देखिए G L I T C H, glitch. Glitch means भी दोष या गड़बड़ी होता है। अब फिफ्थ नंबर में देखते हैं small and naughty boy fairy. A small एक छोटा, एंड नॉटी, नॉटी का मीनिंग क्या होता है? शरारती। कौन था छोटा और शरारती लड़का? कौन था चैप्टर में? एल्फ। कौन था? Elf, E L F, elf था ना। और इसको क्या कहा था हमने? बौना भी कहा था चैप्टर के अंदर। ई एल एफ, बौना। स्मॉल एंड नॉटी बॉय जिसको क्या कहते हैं? बौना, एल्फ। तो ये एल्फ यूज होगा PUZZLE में। नंबर फिफ्थ में देखिए ई हमें दिया गया है, ये रहा एल और एफ, एल्फ, एल्फ मीन्स बौना। सिक्स्थ नंबर पे देखते हैं सिक्स्थ नंबर अब डाउन में है, ये यहाँ पे आपने देखा होगा डाउन सिक्स्थ नंबर में है। Work that must be done every day often boring. Work ऐसा काम that must be जो कि किया जाता है, डन किया जाता है एवरी डे हर दिन, प्रत्येक दिन, ऑफन बोरिंग, बोरिंग होने के बावजूद भी अगर वो बोरिंग होता है फिर भी वो काम डेली किया जाता है तो उसको क्या बोलते हैं। एक वर्ड आया था चैप्टर में जिसका मीनिंग भी बोरिंग था, क्या था वो? Chores. C H O R E S, chores. Chores का मीनिंग भी क्या होता है? दैनिक उबाऊ कार्य, ऐसे काम जो डेली किए जाते हैं लेकिन उन्हें करने में कोई इंटरेस्ट नहीं आता हो तो वो क्या होता है? Chores. Work that must be done every day often boring. Often boring means boring होने के बाद भी जो काम किया जाता है वो क्या होता है? चोर्स। तो इसे फिल करते हैं हम अपने PUZZLE में नंबर सिक्स्थ पे। देखिए सिक्स्थ नंबर किधर है, ये रहा यहाँ पे नंबर सिक्स्थ, ये C H O R E S, chores. C six number पे देखिए C H C H O R E S, chores. Chores का मीनिंग क्या होता है? दैनिक उबाऊ कार्य। हम देखते हैं सेवन्थ नंबर पे, a basket with a lid, एक टोकरी विद अ लिड, एक ढक्कन वाली टोकरी। बास्केट मीन्स टोकरी, ढक्कन वाली टोकरी। चैप्टर में क्या वर्ड आया था ढक्कन वाली टोकरी, टोकरी के लिए? Hamper. Hamper, H A M P E R, hamper. Hamper means एक छोटी, सॉरी, एक ढक्कन वाली टोकरी। इसे फिल करते हैं PUZZLE में। सेवन्थ नंबर पे ये रहा यहाँ पे seventh, H A M P E R, hamper. देखिए यहाँ पे H A M P E R, hamper. Hamper means क्या होता है? एक ढक्कन वाली टोकरी। अब लास्ट देखते हैं एट्थ नंबर पे क्या है। नंबर एट्थ पे Gave a short high pitched cry. Gave a short एक छोटी एंड हाई पिच क्राई और तेज आवाज में या तीखी आवाज में चिल्लाना। किसने दी थी ऐसी एक pitch, a short high pitch cry? Elf ने। एल्फ बहुत जोर से चिल्लाया था ना पैट्रिक के ऊपर, वो बहुत ज़्यादा तेज आवाज़ में चिल्लाता है। तो ये वर्ड क्या यूज़ हुआ था चिल्लाने के लिए? कौन सा वर्ड यूज़ हुआ था चैप्टर में? Shrieked. S H R I E K E D, S H R I E K E D, shrieked. Shrieked का मीनिंग क्या होता है? चिल्लाना। Give a short high pitch cry और श्रीक्ड इनका मीनिंग क्या होता है दोनों का? चिल्लाना। तो इसे फिल करते हैं हम PUZZLE में। नंबर एट्थ में, यहाँ पे है number eighth, S H R I E K E D, shrieked. देखिए एक बार स्टार्टिंग से, नंबर एट्थ में S H R I E K E D, shrieked. Shrieked का मीनिंग भी क्या होता है? चिल्लाना। श्रीक्ड, वो चिल्लाया था एल्फ पैट्रिक के ऊपर। यहाँ पे देखिए अभी ये सारे कंप्लीट हो गए, अक्रॉस भी और डाउन वाले भी। यहाँ पे आप नीचे देखेंगे कि एक फुल सॉल्व PUZZLE है, सॉल्व्ड जो सॉल्व किया गया है, ये देखिए यहाँ पे ये जो ब्लैक कलर से, अ, लिखा हुआ है ये तो हमने हमारे बुक में ही दिया गया है, बट जो रेड कलर से और लाइट ब्लू कलर से जिसको फिल किया गया है वो हमने अपने आप से फिल किया है। तो ये PUZZLE हमारा फिनिश हो गया है।
अगर आप चाहते हैं कि इसका पीडीएफ भी मैं प्रोवाइड कराऊं आपको, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अपना पीडीएफ भी, इसके पीडीएफ्स भी आपको प्रोवाइड करा दूंगी, चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स के, वर्ड मीनिंग के, और जो इसकी फिलअप्स हैं और जो ये PUZZLE है इसका आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। Please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.